Hello everyone, कसं काय। आज मैं आपको जो ट्रिक देने जा रहा हूँ उस ट्रिक से आप alkyl halide and aryl halide की name reaction, उसके रिएक्टेंट, उसके रिएजेंट एंड उसके प्रोडक्ट, चारों चीज़ को एक साथ याद रख सकते हो। तो ध्यान से देखें, फर्स्ट is wurtz reaction. तो उसके लिए निमोनिक्स है रोक्साना वरत इधर M I and R R के लिए ना रखा है। इसका क्या मतलब है, रोक्साना में देखो are x आ रहा है तो ALKYL HALIDE हमारा रिएक्टेंट हो जाएगा, ना मतलब सोडियम लेना है और in presence of dry ether, तो वो आपका उसमें कनेक्ट हो गया। रोक्साना इधर, इधर मतलब ईथर, वरत मतलब रूट जो हो गया, राइट, जो फास्टिंग रखते हैं वरत इधर, एम आई मतलब Mumbai Indian, right, Mumbai Indian in the sense mirror image हमें लेना है। तो ध्यान से देखो, हमने मिरर लगाया, मिरर इमेज बना और दोनों एक्स को निकाल दिया तो क्या बन गया आर आर। तो उसके लिए ही मैंने लिया आर आर, आर आर से कनेक्ट किया, राजस्थान रॉयल सबको याद रहता है। के लिए ना, ना में क्या है, एच आया मतलब हेलोजन, मतलब एन ए एक्स बन जाएगा, एन ए एक्स बना देना है। तो देख लो इस ट्रिक से आप रिएक्टेंट, रिएजेंट, प्रोडक्ट और नेम सब आपको याद हो गया। नेक्स्ट fittig reaction, तो इसके लिए निमोनिक्स है हेलो बहन जी फिटिंग इधर देखो ना मिरर में, राइट, वेरी सिंपल। कैसे देखो, हेलो मतलब हेलोजन, बहन जी मतलब बेंजीन, तो बेंजीन पे हेलोजन लगा देना है। फिटिंग नाम हो गया उसका, इधर मतलब ईथर लेना आपको, देखो ना, ना मतलब सोडियम लेना है, तो रिएजेंट हो गया। और प्रोडक्ट क्या, मिरर, मिरर में छुपा हुआ है एम आई, मिरर इमेज लेना है, तो वही चीज़ मिरर इमेज लेकर के हेलोजन को बाहर कर दो तो बाईफिनाइल मिल जाएगा आपको प्रोडक्ट। रर मतलब डबल are आ रहा है, मतलब वही आर आर, जहां आर आपका एक एराइल ग्रुप है। नेक्स्ट wurtz fittig, हेलो बहन जी रुखसाना इधर वरत मिरर में फिट देखने के लिए ना रखा है। इस राइमिंग वर्ड से याद रख सकते हैं। कैसे, हेलो बहन जी से आपको क्या करना है, बेंजीन पे हेलोजन ले लेना, हेलो बेंजीन बन गया। रुखसाना मतलब are x लेना आपको, राइट, तो are x और ना मतलब सोडियम, इधर मतलब ईथर, तो रुखसाना इधर, वरत मतलब ये आपने ओपन चेन वाला ALKYL HALIDE लिया है तो wurtz reaction का पार्ट हो गया। मिरर मतलब एक मिरर लगा करके दोनों एक्स को निकाल देना है तो आपका बन जाएगा R R, right, that means R dash X और एक्स are, उसका मिरर लगा करके एक्स आपको निकाल देना है तो आर आर डैश बन जाएगा, इसलिए डबल आर आ रहा है। मिरर में फिट मतलब फिटिंग से फिट देखने के लिए ना, ना मतलब सोडियम के साथ हेलोजन लग जाएगा, एन ए एक्स आपका बाय प्रोडक्ट मिल जाएगा। तो इस राइमिंग वर्ड से याद रख सकते हैं। हेलो बहन जी रोक्साना इधर व्रत मिरर में फिट देखने के लिए ना रखा है, तो ये wurtz fittig हो जाएगा। नेक्स्ट फिंकलस्टीन रिएक्शन, तो उसको कैसे याद रखेंगे? राइमिंग वर्ड ब्रोकल फिंकलस्टीन की रुखसाना आई एसी में अकेली। तो इसका क्या मतलब है? ब्रोकल का मतलब यहाँ पे जो हेलोजन होगा वो क्लोरीन या ब्रोमीन हो सकता है। ब्रो से ब्रोमीन, कल मतलब क्लोरीन, फिंकलस्टीन नाम हो गया कि रोक्साना मतलब आर एक्स लेना, आई एन ए आई लेना, sodium iodide in presence of acetone, तभी ये रिएक्शन हो पाती है। तो वही है एसीटोन का एसी, एसी में अकेली मतलब आपको क्या करना है, एल्केन में आई जोड़ देना है, अकेली एल्केन आई, राइट। तो अकेली इसमें हो क्या रहा है वो भी पॉइंट इंपॉर्टेंट है। एक स्मॉलर हेलोजन रिप्लेस हो रहा है बिग हेलोजन से, छोटे लोग बड़े लोग से रिप्लेस हो रहे हैं। नेक्स्ट swarts reaction, तो उसको कैसे याद रखेंगे? ब्रो कल स्वार्ट्स are x hundred bike से के जी एफ, ए जी एफ से के जी एफ मूवी देखा rafi sir के साथ। तो कहने क्या मतलब हुआ, ब्रो कल मतलब कि आर एक्स में जो हेलोजन लेना आपको क्लोरीन या ब्रोमीन लेना है, स्वार्ट्स मतलब name reaction हो गया, आर एक्स मतलब आर एक्स हो गया, हंड्रेड बाइक से ए जी एफ आपको लेना है, जिससे मैंने बना लिया के जी एफ, राइट। मूवी देखा रफ़ी आर एफ बनेगा तो उससे बना लिया rafi sir के साथ, तो आपको बाय प्रोडक्ट में A G X. Now the question is कि इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, क्योंकि यहाँ पे एक बिग हेलोजन आपका रिप्लेस हो रहा है स्मॉल हेलोजन से, तो इसलिए इसका नाम है swarts reaction. ओके, यहाँ पे ए जी एफ की जगह और भी ले सकते हैं, डी ब्लॉक के कंपाउंड होना चाहिए C O F two, H G F two या फिर फिफ्टीन ग्रुप वाले एस बी एफ थ्री, ये सब भी ले सकते हैं, तो ये रिएक्शन हो जाएगी। डायरेक्ट एच एफ लेने से ये रिएक्शन नहीं होगी, ये पॉइंट ध्यान में रखना है। एंड नेक्स्ट जो एम्बिडेंट न्यूक्लियोफाइल होते हैं उस केस में भी बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं, उसके लिए भी सिंपल ट्रिक है, डी एन ए वर्ड से याद रखना है। डी एन ए का मतलब क्या है, अगर डी ब्लॉक वाला एलिमेंट होगा तो नाइट्रोजन अटैच होगा। For example R X N A G C N से करा रहे हो, डी ब्लॉक है तो आर के साथ कौन अटैच होगा, एन, तो एन सी आइसोसाइनाइड बनाना है। वहीं पे एन ए सी एन या के सी एन होगा तो आर के साथ कार्बन के साथ कार्बन, तो साइनाइड या नाइट्राइल बनाना है। इसमें कंफ्यूजन रहता है बच्चों को, मैंने क्लियर कर दिया है। के एन ओ टू राइट, तो डी ब्लॉक का नहीं है तो नाइट्रोजन नहीं अटैच होगा, तो ऑक्सीजन होगा तो क्या बन जाएगा R O N O, right. Oxygen का डायरेक्ट कनेक्शन होगा कार्बन से। यहाँ पे डी ब्लॉक का आ गया सिल्वर, तो नाइट्रोजन का कनेक्शन होगा तो R N O two.
तो ये है rafi sir का trick. नेक्स्ट sandmeyer reaction. तो बेंजीन ने कल सैंडी को हेलो बहन जी क्यों कहा? बेंजीन मतलब बेंजीन लेना है, ने मतलब नाइट्रोजन, कल मतलब क्लोरीन, तो बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड हो गया, ये आपका रिएक्टेंट। सैंडी मतलब सैंडमियर रिएक्शन को बोल रहा हूँ मैं, हेलो बेंजीन मतलब हेलोजन बेंजीन पर अटैच कर देना है, ये आपका प्रोडक्ट हो गया। क्यों कहा मतलब कॉपर लेना है एज ए कैटलिस्ट, और कौन सा वाला, कॉपर के साथ हेलोजन होना चाहिए C U two X two वाला, that means copper plus one oxidation state में होना चाहिए। तो इस राइमिंग वर्ड से आप सैंडमियर रिएक्शन को याद रख सकते हो। और नेक्स्ट फ्राइडल क्राफ्ट रिएक्शन, तो इसमें एल्काइलेशन भी होता है और एसाइलेशन भी होता है। तो कैसे याद रखेंगे, कल मतलब क्लोरीन, बी एम सी मतलब बी से बेंजीन, तो ये आपका रिएक्टेंट हो गया। एम सी मतलब मिथाइल क्लोराइड लेना आपको, वाले मतलब एल्युमिनियम के compound A L C L three, वाले में ए एल आ रहा है। ए सी मतलब आप C H three C O C L acetyl chloride भी ले सकते हैं, सेम वही रिएक्टेंट रहेगा। तो लाए पारो के लिए, पारो मतलब इसमें पैरा पोजीशन पे लगाना है और इधर से परो तो ओ आर मतलब ऑर्थो पोजीशन पे। तो ध्यान से देखो, बेंजीन पे क्लोरीन है, methyl chloride anhydrous A L C L three, तो मिथाइल आपका कहाँ पे लग गया, ऑर्थो पे एंड पैरा पे, para will be the major product. Similarly benzene chloride हो गया, एसिटाइल क्लोराइड लिए एनहाइड्रस A L C L three, तो ऑर्थो पे एंड पैरा पे आ जाएंगे, अगेन पैरा मेजर होगा। तो याद कैसे रखेंगे, कल बी एम सी वाले एसी लाए पारो के लिए। और ज़रूरी नहीं कि क्लोरीन ही हो, ब्रोमीन आयोडीन कोई भी हेलोजन होगा, या वो सारे ग्रुप जो प्लस एम शो कर सकते हैं, जो एक्टिवेटिंग वाले होंगे, उन सब में आपको फ्राइडल क्राफ्ट एल्काइलेशन या असाइलेशन करा सकते हो। ऑर्थो एंड पैरा पे लाना, para will be the major product, अगर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी तो ऑर्थो मेजर होंगे। तो I hope ये name reaction आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो इसी तरह आप हमसे जुड़े रहिए ऐसी ऐसी tricks के लिए। Thank you.